Hello friends, welcome to my YouTube channel Mahi Art. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको umbrella baju ki cutting karna btaungi। उसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है, इसको मैंने टू फोल्ड में रखा है इस तरह से। इस तरह से मैंने इसे टू फोल्ड में रखा है। अब हम इसे फोर फोल्ड में रखेंगे इस तरह से। और फ्रेंड्स, हमें अपनी 18 इंच की umbrella baju तैयार करनी है। उसके लिए हम सबसे पहले अपनी कोहनी तक का नाप लेंगे। कोहनी का नाप हम यहाँ पर 10 इंच पे या 11 इंच पे भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर 11 इंच पे निशान लगाऊंगी। मेरा यहाँ पे 10 इंच पे निशान है, बट मैं 1 इंच प्लस करके यहाँ पे 11 इंच पे निशान लगाया है मैंने। अब फ्रेंड्स, इस निशान को हम नीचे तक सीधा कर लेंगे, इस तरह से सीधा कर लेंगे इसको। अब यहाँ से हम ऊपर से विड्थ लेंगे। विड्थ मैंने 3 इंच ली है। अब इसको भी हम नीचे तक सीधा कर लेंगे। अब फ्रेंड्स, हमें यहाँ से आर्मोल लेनी है। आर्मोल आपको अपने नाप के हिसाब से लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक आर्मोल का निशान दिया है, तो मैं यहाँ पे एक निशान लगाऊंगी। अब यहाँ आगे से हम बाजू की गोलाई देंगे। गोलाई है इसकी 10 इंच। हम इसके दूसरे भाग पे निशान लगाएंगे, यानी कि 5 इंच पे लगाएंगे। अब यहाँ से हम गोलाई दे देंगे इस तरह से। ये हमने यहाँ से आर्मोल की गोलाई दे दी। अब हम इस निशान को इस निशान से मिला देंगे। तो इस तरह से हमने मिला देना है। अब फ्रेंड्स देखो, ये निशान हमने लगा लिए हैं बाजू के लिए। अब हम इसकी cutting करेंगे। इस तरह से हम यहाँ से पहले इसकी यहाँ से cutting करेंगे। अब फ्रेंड्स, यहाँ से भी हमने एक एक इंच की दूरी पे इसको कट कर देना है इस तरह से। अब हम एक निशान यहाँ पे, जो निशान है यहाँ पे कट लगाएंगे, एक इस निशान पे कट लगाएंगे।
और एक यहाँ बीच में एक कट लगाएंगे। अब उसको खोल के देखेंगे इस तरह से। अब यहाँ बीच से हम हल्की सी पौना निशान लगाएंगे, थोड़ी सी शेप दे के, और इस तरह से हम इसको कट कर देंगे। तो फ्रेंड्स देखो बाजू कट के तैयार हो चुके हैं। ये देखिए, अब हम यहाँ आगे से umbrella baju के जो घेर हैं वो बनाएंगे। उसके लिए हमें दूसरा कपड़ा चाहिए होगा। ये कपड़ा मैंने आधा मीटर का लिया है। इसको इस तरह से दो फोल्ड में रखेंगे। अब इसको फोर फोल्ड में रखेंगे इस तरह से। अब देखो फ्रेंड्स, ये देखो ये कितने फोल्ड है, वन टू थ्री फोर। अब इसमें एक फोल्ड और करेंगे तो ये आठ फोल्ड हो गए हैं। ये देखो one two three four five six seven और ये एट। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अब हमें यहाँ नीचे से निशान लगाएंगे। इससे पहले हमें अपना बाजू का जो आगे का जो निशान है उसे देखना है। जैसा कि यहाँ पे पाँच इंच का निशान है तो हम पाँच का दूसरा ढाई इंच पे यहाँ पे निशान लगाएंगे इस तरह से। यहाँ पे एक निशान देंगे, पौना निशान देंगे यहाँ पर इस तरह से। अब फ्रेंड्स हमें करना क्या है, अब हम यहाँ से जो हमारा घेर है umbrella baju का, उसका हम यहाँ से लंबाई लेंगे सात इंच पे। तो सात इंच पे मैं यहाँ पर निशान लगाऊंगी इस तरह से, और इसी तरह से घुमा घुमा के सात इंचेस पे निशान लगाते जाना है। इस तरह से गोलाई देनी है इसकी शेप। तो देखिए फ्रेंड्स ये निशान हो गए हैं। अब इसको अच्छे से कर लेंगे। अब इन्हें हम काट देंगे इस तरह से, हम कैंची से कट कर देंगे। अब हम यहाँ नीचे से भी इसको इस तरह से काट लेंगे।
तो फ्रेंड्स देखिए, ये बाजू हमने कट कर दिए हैं इस तरह से। ये देखिए, ये मैं आपको खोल के बताऊंगी। ये देखो इस तरह से कितना सुंदर घेरा आया है इसमें। और फ्रेंड्स हम यहाँ पर इसकी हल्की हल्की सी गोलाई दे देंगे, थोड़ा सा हल्की सी चौक से हम इसे निशान देंगे इस तरह से, और इसे कैंची से कट कर देंगे इस तरह से यहाँ पे। तो फ्रेंड्स ये umbrella baju ki cutting हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो फ्रेंड्स अब अगली वीडियो में आपको इसकी स्टिचिंग करना बताऊंगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं इसी तरह की वीडियो अपलोड कर सकूं। धन्यवाद फ्रेंड्स।